नमस्कार, स्वागत है आप सभी का कार्यक्रम समागम। हर बार की तरह इस बार भी हम आपको प्रदेश की जानी मानी हस्ती से रूबरू कराएंगे। तो आज हमारे विशेष कार्यक्रम में विशेष विषय पर हम बात करने जा रहे हैं विशेष व्यक्ति Dr Sudesh waghmare जी से। तो आज हमारे साथ इस महुआ हाउस के जो टूरिस्ट आए हैं उनको हम आज बताएंगे इस mahua nature trail के बारे में। ये जो mahua nature trail है ये कैसी है और कैसे आप हमें एंटरटेन करेंगे और उनको इस जंगल के इंटरप्रिटेशन के बारे में बताएंगे।
आप सबका Nature Trail पे प्रकृति पथ पर स्वागत है। आजकल Nature Trail पे जाना पूरे वर्ल्ड में आउटडोर एक्टिविटीज़ में नंबर 2 पे है। आउटडोर एक्टिविटीज़ में नंबर 1 पे बर्ड वॉचिंग है। तो ये जो हम Nature Trail पे जा रहे हैं, वर्ल्ड की हम नंबर 1 और नंबर 2 एक्टिविटीज़ आज साथ साथ करेंगे। मगर उसके पहले मैं चाहूँगा कि आप प्रकृति से जुड़ें, उसके लिए मैं प्रकृति की एक बहुत सुंदर कविता सुनाना चाहूँगा आपको। हमारे राष्ट्र कवि हुए हैं एक मैथिली शरण गुप्त, उनकी बहुत सुंदर कविता है कि इसी समय पो फटी पूर्व में, पलटा प्रकृति पटी का रंग, किरण कंटकों से श्यामांबर अटा, दिवा के दम के अंग, कुछ कुछ अरुण सुनहली, कुछ कुछ प्राची की अब भूषा थी, और पंचवटी की कुटी खोलकर खड़ी स्वयं क्या उषा थी।
तो सर बहुत खूब, आपने बहुत अच्छी कविता बताई। नेचुरल ट्रेल की जो शुरुआत है आप हमें इस महुआ के बारे में बताएं और सबको बताएं कि कैसे कैसे महुआ का इस्तेमाल किया जाता है। और ये देखिए इन सब ने इतने अच्छे से इन्हें इकट्ठे किया है। और बताइए सर।
सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगा आपको कि कोई भी पेड़ होता है तो ये पेड़ हमारे पूर्वज हैं, एंसेस्टर्स हैं, ये हमसे पहले प्रकृति पर आए। हम लोग इस प्रकृति पर, हम लोग से मतलब we the homo sapiens, हम जीव जंतु बाद में आए हैं। सबसे पहले इस प्रकृति पर पेड़ पौधे आए। तो पेड़ पौधे हमारे पूर्वज हैं। आप जैसे ऊपर देख रहे हैं महुआ का पेड़, हमारा महुआ के पेड़ में अभी जो आप इनके हाथ में है ये दरअसल महुआ का फल नहीं है, लोग इसको त्रुटिवश फल समझ लेते हैं, ये महुआ का फूल है। महुआ का पेड़ एक ऐसा पेड़ है जिसको कि पूरे भारत में कहीं भी कोई भी ट्राइबल आदमी नहीं काटता, क्योंकि ये उनके गोत्र से जुड़ा हुआ है। गोत्र मतलब टोटम। तो महुआ जो है इसका बॉटनिकल नेम है मधुका लेटिफोलिया, भारत की इंडिजिनस ट्री है। केवल साउथ ईस्ट एशिया में ये मिलता है, बाकी दुनिया में नहीं पाया जाता। आप अमेरिका में जाएंगे तो नहीं मिलेगा। भारत की इकोनॉमी में ये लगभग 50,000 करोड़ रुपए का योगदान देता है। ये जो फूल है इससे आदिवासी संस्कृति जुड़ी हुई है, शराब बनती है, मगर केवल शराब ही नहीं बनती। आप देखिए इससे अभी जब कोरोना काल आया तो इससे बहुत ही बढ़िया सैनिटाइज़र इससे बनाया गया है। इसके लड्डू बनते हैं। इसको आदिवासी लोग अपनी मवेशियों को खिलाते हैं तो उससे दूध बढ़ता है। नॉरिशमेंट के लिए बहुत बढ़िया माना जाता है ये। बहुत सारे इसमें विटामिन्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं बहुत सारे। और इसके अलावा इसकी बहुत अच्छी खीर भी बनाई जाती है, इसकी रोटी बनाई जाती है। एथनोबॉटनी में मेडिसिनल यूजेस हैं इसके। इसको क्रश करके यदि आप वुंड्स पे, वुंड्स मतलब ऐसा जब स्वेलिंग है, स्वेलिंग पे बांधेंगे, आदिवासी लोग यूजुअली बांधते रहते हैं, वो स्वेलिंग ऐसा मानते हैं वो लोग कि 48 घंटे में स्वेलिंग डिसअपियर हो जाती है इसको बांधने से। तो महुआ पेड़ हमने देखा, इसके पीछे जो आपके पीछे खड़ा हुआ है देखिए, ये सागौन का पेड़ है,
हाँ,
टेक्टोना ग्रैंडिस। इसके इतने बड़े बड़े पेड़ पाए जाते हैं हमारे भारत में कि यदि आप 3 लोग भी आलिंगन करें उसका तो इसको आप नहीं पकड़ पाएंगे, इतना बड़ा होता है।
मतलब इतना बड़ा उसका तना हो जाता है।
हमारे मध्य प्रदेश में कुछ जगह हैं जैसे बोरी, ढाई बोरी, वहाँ का टीक बड़ा फेमस है। एक अल्लापल्ली करके जगह है महाराष्ट्र में, वहाँ का टीक भी बहुत फेमस है। वेदों में कहा गया है the forest green gold, स्वर्णम ही वनम, मतलब जो स्वर्ण है वही वन है, गोल्ड है। तो निश्चित रूप से ये सोने से भी महंगा है।
ये भी हमारी इकोनॉमी में बहुत बड़ा योगदान इसका है।
ये भी हमारी इकोनॉमी में डेफिनेटली बहुत बहुत बड़ा योगदान देता है। हमारे यहाँ का टीक इंग्लैंड के बर्किंघम पैलेस में लगा हुआ है। अंग्रेजों ने जब तक राज किया तो बड़ी मात्रा में वो हमारे यहाँ से टीक काट काट के पानी के जहाज़ों से ले गए थे। बहुत सारे महल जो हैं विक्टोरिया के उसी से टीक से बने हैं, भारत के टीक से।
अंग्रेज लोग यहाँ से बहुत सारे टीक के जहाज बना के ले गए। शायद यही वजह है कि हम जंगल में देखते हैं इंटीरियर्स में जो बहुत बड़े बड़े गेस्ट हाउसेस बने हैं, उसकी जो हम नक्काशी देखते हैं और उसका जो स्ट्रक्चर देखते हैं वो बहुत कुछ शायद इसी से ही बना होगा, सागौन से।
आपका कहना बिल्कुल सही है। टीक के बारे में एक कहावत है, इसकी मिनिमम एज 300 साल मानी गई है। 100 साल खड़ा, यानी 100 साल तक ये खड़ा रहता है आराम से। 100 साल गड़ा, यानी ज़मीन में गाड़ दीजिए तो चलता रहेगा, नहीं कुछ होगा इसका, सड़ेगा नहीं।
सड़ेगा नहीं।
और 100 साल पड़ा, यानी कहीं भी पटक दीजिए तो 100 साल पड़ा रहेगा।
अब आगे आप बताइए कि और क्या क्या हमें जंगल में इंटरेस्टिंग चीज़ें मिलेगी जिससे कि हम सब जान सके उस बारे में। तो सर शुरुआत करें,
जी हाँ, तो हम चलते हैं महुआ हाउस का जो ट्रेल है, Nature Trail, उसको एक्सप्लोर करने के लिए शुरुआत करते हैं।
महुआ हाउस की ट्रेल की शुरुआत करते हैं।
और जैसे
और सर इसमें ये भी इंटरेस्टिंग लग रहा है कि हम पत्तियों की जो क्रशेस की जो आवाज़ है बिल्कुल नेचुरल।
एक्चुअली ये जो आप देख रहे हैं आज पूरी दुनिया में मिट्टी, सॉइल देखते हैं, सॉइल को बनाने में बहुत बड़ा योगदान इन पत्तियों का होता है।
इन पत्तियों का।
ये पत्तियां बाकी दूसरे मटेरियल के साथ मिलके, माने रॉक के जो बारीक पार्टिकल्स होते हैं उनके साथ मिलके, और मिट्टी के साथ मिलके ये ह्यूमस बनाती हैं।
हम्म
जंगलों में पेड़ पौधों को देने के लिए किसी तरह का कोई खाद नहीं उपयोग किया जाता है, किसी तरह की कोई फर्टिलाइजर्स उपयोग नहीं किए जाते हैं।
हम्म
दरअसल ये ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर जो यहाँ पर बनते हैं उसमें बनाने के लिए पत्तियों का सब बहुत बड़ा योगदान होता है।
हम्म हम्म
वो रहीम दास का एक दोहा है कि रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, तो हम उसमें संशोधित करके ये सकते हैं कि रहीमन पत्ती राखिए बिन पत्ती सब सून।
हम्म।
यदि पत्तियां नहीं होंगी तो ह्यूमस नहीं बनेगा, खाद नहीं बनेगा, और खाद नहीं बनेगा तो जंगल नहीं, मिट्टी नहीं बनेगी, और मिट्टी नहीं बनेगी तो जंगल नहीं बनेगा।
ये नहीं बनेगी और ह्यूमस नहीं बनेगा तो मिट्टी नहीं बनेगी और जंगल नहीं बनेगा तो जंगल नहीं बनेगा। तो
देखिए, हम बाई चांस एक बहुत अच्छे पेड़ के पास पहुंच गए हैं। ये पेड़ है बहेड़ा।
बहेड़ा,
आयुर्वेद में तीन तरह के पेड़ों को मिश्रण को मिराबिलांस कहते हैं, त्रिफला कहते हैं। एक है हर्रा, एक है बहेड़ा, एक है आंवला। कम से कम 1.5 लाख रिसर्च पेपर्स हैं जो इस पेड़ की महत्व को सिद्ध करते हैं, इस मिराबिलांस की उपयोगिता को सिद्ध करते हैं कि ये मिराबिलांस ना केवल आपकी इम्यूनिटी बढ़ाता है, आपका डाइजेशन सिस्टम बढ़ाता है, बल्कि कई सारे ऐसे रोग हैं इनलिस्टेड जिनको दूर करता है। आप इसके फ्रूट्स देखिए, ये इन फ्रूट्स के अंदर जो फल निकलता है, जो कॉर्नेल निकलता है, दरअसल वो मिराबिलांस में, त्रिफला में यूज किया जाता है।
ये फ्रूट है सर, ये बहेड़े का बीज है, इसका
देखिए ये भी इसके अंदर ये बहेड़े का नट है, इसके ऊपर का पल्प निकल चुका है।
ये रहा।
ये देखिए, ये दो स्टेज हैं। ये पहला वाला ऊपर पल्प रहता है और ये पल्प निकल के ये अंदर आपको देख रहा है हार्ड कोट है, और इस हार्ड कोट के अंदर जो सीड निकलेगा वो एक्चुअली मेडिसिनल वैल्यू का होता है सबसे ज्यादा। तो मिराबिलांस त्रिफला एक्चुअली आधारभूत, आप देखेंगे आयुर्वेद में सबसे आधारभूत चीज मानी गई है। इसका बॉटनिकल नेम है टर्मिनेलिया चेबुला। अच्छा, यहीं पर आपको एक थोड़ी सी, आप देख रहे हैं कि जंगल में पतझड़ शुरू हो गया है, मगर आप देखिए इस पे एक आपको पतझड़ सब पत्ते नीचे गिर चुके हैं, ये एक हरा भरा पेड़ दिख रहा है ऊपर। दरअसल ये पेड़ नहीं है, आप यदि ध्यान से देखेंगे तो ये एक एपिफाइट है जिसको हम कहते हैं सिम्बायोसिस। ये पेड़ के ऊपर आकर एक दूसरा पेड़ लग गया, पौधा लग गया है ऐसा कहिए आप। ये कुछ फोटोसिंथेसिस करके इस पेड़ को फायदा पहुंचा रहा है और खुद अपने लिए इस पेड़ के लिए, इस पेड़ से मिनरल्स और पानी ले रहा है। ये हमारे सेंट्रल इंडिया में पाया जाने वाला एक प्रकार का ऑर्किड है जिसे बांदा बोलते हैं।
हाँ, इसलिए कभी कई बार हम लोग रेनी सीजन में देखते हैं सुंदर सुंदर फूल निकलते हैं।
फूल भी इसमें आते हैं डेफिनेटली।
सर, हम देख रहे हैं कि जंगल बिल्कुल सूखा सा अभी दिख रहा है, पत्ते नीचे गिरे हुए हैं। अब ये गर्मियों का मौसम है, तो इसकी ब्यूटी के बारे में अभी एक अलग ब्यूटी है समर्स की, और इसके अलग अलग वेदर्स में क्या क्या इसकी ब्यूटी रहती होगी, जो साइकिल है उसके बारे में बताइए जंगल के।
देखिए, मैंने आपको बताया कि नेचर अपने आप में एक बहुत ही जादू जैसा काम करता है। प्रकृति को पता है कि अब गर्मी आ रही है। हमको तो गर्मी तब पता चलती है जब हमको पसीना आने लगता है, मगर ये पेड़ पौधे भी महसूस कर लेते हैं अपने तरीके से कि अब गर्मी आ रही है। तो जैसे ही इन्हें पता चलता है कि अब गर्मी आ रही है तो अब इनको पानी नहीं मिल पाएगा, पानी की रिक्वायरमेंट जो है वो इनकी बढ़ेगी, और मिनिमम पानी में कैसे काम चलाना है। यदि ये पत्तों को रिटेन करेंगे अपने पास तो इनको ज़्यादा पानी की ज़रूरत होगी। तो पानी की कमी की पूर्ति करने के लिए ये अपनी लीफ शेडिंग कर देते हैं। इस समय ये पतझड़ का सबसे आदर्श मौसम है, सबसे आइडियल मौसम है। और जो फॉरेस्ट में सर्वे किए जाते हैं जितने, क्योंकि काफ़ी दूर तक चीज़ें दिखाई देती हैं, तो हम काउंटिंग भी जो एनिमल्स की करते हैं, वाइल्ड एनिमल्स की, वो इसी समय का की जाती है, ताकि आराम से हमको काफ़ी सारी चीज़ें दिख जाती हैं।
दिखाई देनी चाहिए।
और ये जो पतझड़ हो रहा है तो आप समझ गए कि that is the scientific reason, यानी पेड़ बहुत वैज्ञानिक तरीके से पत्तों को गिरा रहे हैं। इससे दो तरह का हो गया काम हो गया, एक तो रिसाइकल हो गया, जो पुराने पत्ते थे वो गिर गए, उनके पत्ते हमारी ह्यूमस बना के पत्तों ने खाद बना दी, मिट्टी बना दी।
गिर गए। तो सर हम यहाँ एक देख रहे हैं कि दीमक का बमीठा जैसी एक स्ट्रक्चर दिख रहा है, तो इसके बारे में आप बताइए और साथ में आप भालू के बारे में भी बताइए कि भालू हम अक्सर तो देखते हैं कि सर्कस में देखते हैं कि वो डांस करता है, नाचता है, लोगों को एंटरटेन करता है, और उसको, लेकिन अगर हम जंगल में उसे देख लेते तो वो कितना डेंजरस हो सकता है।
देखिए भालू हो सकता है कि अभी यहाँ पर निकल के गया हो सुबह, हम थोड़ा आगे धूल में चलेंगे तो आपको भालू के पंजे के निशान दिखाई देंगे। भालू के पंजे का निशान बिल्कुल जैसा हमारा फुटप्रिंट आता है, लगभग वैसे ही का वैसा फुटप्रिंट भालू का दिखाई देता है। बाकी चीज़ों के फुटप्रिंट ऐसे दिखाई नहीं देते। टाइगर का फुटप्रिंट से अलग डिफरेंट तरह का होगा, पैंथर का अलग होगा, या हाइना का अलग फुटप्रिंट होगा, या जो वाइल्ड डॉग्स हैं उनके फुटप्रिंट अलग होंगे। यहाँ वाइल्ड डॉग भी पाए जाते हैं यहाँ के जंगल में। पहले तो हम ये समझ लें कि ये दीमक क्यों बनता है। यदि दुनिया में दीमक नहीं होती, टर्माइट्स नहीं होते, जंगल में टर्माइट नहीं पैदा होते, तो आप इस जगह पे खड़े नहीं हो सकते थे। तो दीमक ये जंगल में काम करती है कि जहां कोई पेड़ गिरा और दीमक लगी और उसने उसको सुखा दिया, उसने उसको कन्वर्ट कर दिया बायोडिग्रेडेशन में। तो दीमक हमारे इकोसिस्टम में बहुत बड़ा इसका योगदान है।
तो क्या हमें ऐसा लगेगा कि ये भी जो यहाँ लगा है तो यहाँ ये पेड़ सूख जाएगा?
इसलिए नहीं, ये दीमक में एक विशेषता है कि ये जब तक पेड़ जिंदा रहेगा तब तक अटैक नहीं करेगी। जब पेड़ गिर जाएगा, सूख जाएगा, यानी जब उसमें सेलुलोज का कंटेंट बढ़ जाएगा, तब वो उस पर अटैक करेगा और तब वो उसको खाना शुरू करेगा। टेक्निकली ये बहुत ही बढ़िया तरीके से बनाई जाती है। इसमें नीचे से एक छेद होता है जिससे ठंडी हवा जाती है, ऊपर एक छेद होता है जिससे गर्म हवा जाती है। यदि हम इसके क्रॉस सेक्शन काटें तो बाकायदा एयर कूल्ड चेंबर बने मिलेंगे। आप यदि 5 साल बाद आएंगे तो ये आपको 5 फीट ऊंची बामी यहाँ पर दिखाई देगी। अब हम बात कर रहे थे कि भालू का क्या इससे संबंध है। देखिए इकोसिस्टम, अब यदि दीमक बहुत ज़्यादा हो जाएगी जंगल में तो भी प्रॉब्लम है, फिर पूरे पेड़ ही खा जाएगी वो, जहाँ पे एक भी पेड़ आपको काम में नहीं आ पाएगा।
तो भी प्रॉब्लम है।
तो अब दूसरा तरीका नेचर ने क्या बनाया, भालू को बनाया। अब भालू को यदि आपने देखा हो ध्यान से तो उसका जो मुंह होता है वो वैसा होता है जैसे कोई फनल होती हो। तो भालू आके इस पर अपना मुंह रख देता है और उल्टी सांस खींचता है, सकिंग करता है। तो जितनी इसमें दीमक होती है वो सब इसके पेट में अंदर चली जाती है। हमारे यहाँ गांव में आसपास के रूरल एरियाज में एक और अंधविश्वास है कि इसमें सांप रहता है बामी में।
हाँ, ये मैं आपसे पूछने वाली थी कि जनरली हम सांप का बिल भी इसे कहते हैं।
हाँ, ये सही बात है कि इसमें सांप हो सकता है, है ना, ये that is true, मगर सांप इसमें परमानेंट नहीं रहता।
और सर इससे ये भी पता चलता है कि हम फूड चेन कैसे बन रही है, कि कैसे हम कहाँ से शुरुआत हुई और कहाँ जाके खत्म हुई और कहाँ डिकम्पोज हुआ, उसका भी एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल देखने को मिला।
एक ये सबसे अच्छा इकोसिस्टम में जो फूड चेन बनती है, फूड कई सारी फूड चेन मिलके फूड वेब बनाती हैं, ये आपको यहाँ बड़ा इंटरेस्टिंग तरीके से दिखाई देगा। इवन जो आपको मकड़ी दिखाई देती है वो मकड़ी भी जंगल में बिल्कुल वेस्ट नहीं है। मकड़ी का सबसे बड़ा मालूम है आपको, जहाँ मकड़ियाँ ज़्यादा होंगी वहाँ मलेरिया होने के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे, क्योंकि वहाँ मकड़ी के जाल में मच्छर, वो मच्छर जो हम कहते हैं क्यूलैक्स और एनाफिलिस, जो पर्टिकुलरली वो मच्छर जो मलेरिया फैलाता है वो उसमें फंस जाते हैं और मकड़ी का खाना बन जाती हैं।
अच्छा
तो मकड़ी का बहुत बड़ा काम जंगल में कम से कम पेस्ट कंट्रोल का काम करता है।
तो चलिए सर, हम आगे चलते हैं और भी यहाँ कौन कौन से विशेष पौधे हैं जिसके बारे में हम आपसे जानेंगे।
चलिए आइए चलते हैं। देखिए आपको ये एक बुश, कांटे वाली बुश दिखाई दे रही होगी। आज की तारीख में इसको पहचानना बड़ा मुश्किल हो जाता है जब इसमें लीव्स नहीं रहती, मगर ये बड़ा इंटरेस्टिंग पेड़ है जिसने भारत की इकोनॉमी में एक समय बहुत बड़ा योगदान दिया है। अब ये इस नेचुरली मिलना बंद हो गया है। इसकी जितनी चीजें आ रही हैं वो सब कृत्रिम आ रही हैं, आर्टिफिशियल आ रही हैं। ये सबने इसको कभी ना कभी इस्तेमाल किया होगा, इस पेड़ के कंटेंट को, इसके इंग्रेडिएंट को। ये कत्थे का पेड़ है। कत्था जो पाया जाता है वो इसकी हार्डवुड होती है, सेंट्रल वुड होती है जो उसमें पाया जाता है। बॉयल करते हैं तो कत्था निकलता है। अब आप कल्पना कर सकते हैं कि इसके पेड़ आपको जंगल में बहुत कम दिख रहे हैं, धीरे धीरे खत्म हो गया है। तो आजकल जो कत्था उपयोग किया जा रहा है वो आप समझ सकते हैं कि किस तरह का कत्था है, क्योंकि नेचुरल कत्था जो है वो बहुत धीरे धीरे समाप्त होता जा रहा है। पान के साथ खाने की परंपरा थी, मेडिसिनल वैल्यू थी बहुत सारे। एक तो सलाइवा क्रिएशन में हम जैसे खाते हैं तो हमारे पेट में, हमारे मुंह में बहुत सारा सलाइवा बनता है जो अल्टीमेटली डाइजेशन में हेल्प करता है। इसके कत्थे को काफ़ी वर्षों से हमारी सभ्यता में उपयोग किया जाता रहा है।
तो सर, हम इस जंगल में जब घूम रहे तो हम ये कह सकते हैं हम ये एक इंटरप्रिटेशन सेंटर भी है, कहा जा सकता है।
बिल्कुल।
ये जो मैं बात कर रहा था आपसे, मानव वन्य प्राणी द्वंद्व कहलाता है ये, है ना। महुआ तो आप देख ही रहे हैं, यानी मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट। अब जैसे ये हमारी बाई है, इसको महुआ इकट्ठा करना है क्योंकि इससे व्यक्तिगत तौर पे भी खाने के काम में भी आता है, रोटी बनाने के काम में भी आता है। इसको कलेक्शन करना अनिवार्य है। ऐसे काफ़ी लोग यहाँ पे महुए के पेड़ का कलेक्शन कर रहे हैं। यहाँ वाइल्ड में भालू भी घूम रहा है, भालू का भी ये प्रिय खाद्यान्न है। तो भालू यहाँ पर आता है, भालू भी इसको खाने के लिए आता है, ये बाई भी बीन रही है। और होता यह है कि अल्टीमेटली यदि ये बाई ने नहीं देख पाया भालू को तो वो भालू इस पर आक्रमण कर देता है।
इसलिए हम इस समय पे ज़्यादातर देखते हैं कि भालू ने अटैक कर दिया है।
सबसे ज़्यादा भालू के अटैक करने की घटना इसी समय होती है।
सर, ये एक पेड़ दिख रहा है जिसका जो तना है बिल्कुल लाइन लाइन्स बनी हुई है, तो ये कौन सा पेड़ है?
देखिए, पेड़ों को पहचानने के कई तरीके हैं, बॉटनी में बताए जाते हैं। वैसे तो पेड़ों का आइडेंटिफिकेशन किया जाता है ज़्यादातर फूलों से, मगर एक दूसरा आइडेंटिफिकेशन करने का तरीका है उसकी स्किन से। स्किन मतलब छाल, टेक्निकली इसको बॉटनी में बोलते हैं बार्क। तो आप देख रहे हैं, यदि आप इस पेड़ की बार्क देखेंगे और किसी दूसरे पेड़ की बार्क देखेंगे तो आपको क्वाइट डिफरेंस दिखाई देगा। जैसे ये आपको पेड़ काला दिखाई दे रहा है तो आप अंदाज इसको बता सकते हैं टेंटेटिवली कि ये तेंदू है। और वो पेड़ देखिए दूर, वो सफ़ेद दिखाई दे रहा है, वो धावड़े का पेड़ है। तो ये तेंदू का पेड़ जो आपको दिख रहा है बार्क, एक तो ये तरीका हो गया, इसको काला रंग है। दूसरा नंबर दूसरा आप देखेंगे बार्क स्प्लिट हो गई है, फरोज हैं इसमें, तो ये फरोज से पहचान में डीप फरोज हैं। और नंबर तीसरा जो है, ये फरोज हैं वो यूजुअली स्क्वायर ना होकर रेक्टेंगल है।
रेक्टेंगल दिख रही है।
तो जो पहचानने का तरीका है, फ्लावर से पहचानने का एक तरीका होता है, क्राउन से पहचानने का एक तरीका होता है, उनका हैबिट से पहचानने का एक, हैबिटेट से पहचानने का, मगर एक सबसे आसान तरीका होता है बार्क से पहचानने का। तो आप यदि अब दोबारा देख लेंगे इसकी बार्क को तो आप आसानी से कह पाएंगे कि ये पेड़ कौन सा है। ये पेड़ है तेंदू। तेंदू मतलब इंडियन सिगरेट, इंडियन सिगरेट मतलब बीड़ी। ये बीड़ी पत्ता है।
<laughs> इसके पत्तियों से बीड़ी बनाई जाती है,
तेंदू पत्ता भी तो कलेक्ट करते हैं ना।
ये तेंदू पत्ता भी कलेक्ट करते हैं और कलेक्शन के बाद तेंदू पत्ता पूरे भारत में बीड़ी बनाने के काम में लिया जाता है। और ये भी हमारे इंडिया की इकोनॉमी में लाखों करोड़ रुपए का योगदान देता है। गांव में खासतौर से रूरल एरियाज में अभी अगले 2 महीने ये हर घर को कम से कम 10-10 हजार रुपया पहुंचाएगा, जो कि तेंदू पत्ते के आसपास रहने वाले मकान हैं। लोग तेंदू पत्ता ले जाते हैं। सरकार इसका बहुत बढ़िया, सरकार ने इसका रेट कर दिया है,
इसीलिए सरकार ने इसके लिए एक अलग डिपार्टमेंट ही बना दिया है कि वहाँ उसका कलेक्शन हो और उसका एमएसपी डिसाइड हो।
डिपार्टमेंट ही बना दिया है, एमएफपी फेडरेशन कहलाता है, MFP federation.
Sir, एक और इंटरेस्टिंग है, मैंने कई बार सुना है कि लोग तेंदू का फल खाते हैं कि जिसको चीकू का इक्विवेलेंट माना जाता है, कि वो जंगली चीकू।
हाँ हाँ, इसका एक फल भी होता है, आता है तेंदू का फल।
बड़ा फाइबरस होता है, बहुत फाइबर कंटेंट पाया जाता है उसमें, और ग्लूकोज और लैक्टोज दोनों उसमें काफ़ी मात्रा में मिलते हैं। ख़ास तौर से वाइल्ड एनिमल्स जो हैं उसको बहुत खाना पसंद करते हैं। अब पहले तो गांव में भी ये बिकता था, शहरों में भी बिकता था, अब धीरे धीरे पॉपुलेशन बढ़ने के साथ ही अब ये शहरों में बिकता हुआ बहुत कम दिखाई देता है।
सर ये देख रहे हैं हम कि ये बिल्कुल इतने यहाँ पे सूखा सूखा है, लेकिन इसमें ये पर्पल कलर के छोटे छोटे फूल दिख रहे हैं, बल्कि यहाँ पे पानी भी नहीं है। तो ये कौन सा पौधा होगा? ये ऐसा लग रहा है जैसे कोई, जैसे हिमालय की हम चोटी पे चले गए और वो संजीवनी बूटी हो, इस टाइप से दिख रहा है।
देखिए, जंगल में केवल वाइल्ड एनिमल ही नहीं पाए जाते, जंगल में केवल बड़े बड़े पेड़ ही नहीं पाए जाते, जंगल में मेडिसिनल प्लांट्स भी पाए जाते हैं। हमारी जो मेडिसिन्स हैं वो 70% मेडिसिन्स जो हैं, एलोपैथिक मेडिसिन्स भी प्लांट बेस्ड हैं। पूरे वर्ल्ड में जो मेडिसिन बनाई जाती हैं 70% मेडिसिन्स प्लांट बेस्ड हैं। तो ये जो आप पौधा देख रहे हैं, this is the highly medicinal plant. इसका नाम है शंख पुष्पी, बॉटनिकल नेम है इसका इवॉल्वुलस अल्सियोनाइडस। अब देखिए, शंख पुष्पी इसलिए कह दिया कि थोड़ा सा फूल का आकार आपको दिख रहा होगा हल्का सा शंख जैसा है, गोल गोल है, इसलिए शंख पुष्पी कह दिया।
मेमोरी।
कि बच्चों के लिए मानते हैं दो चीज़ें, ब्रेन के लिए कि आपको याद करने के लिए बहुत अच्छा हो जाएगा, तो IAS में निकल जाएंगे, तो PMT cross कर लेंगे, तो IIT cross कर लेंगे, है ना। दो मेडिसिन बड़ी बात है, एक तो ब्राह्मी है ना, ब्राह्मी को कहते हैं बेकोपा मोनेराई, बॉटनिकल नेम है उसका, कि वो दिमाग तेज करती है, और दूसरा ये दिमाग तेज करता है, शंख पुष्पी दिमाग करती है तेज।
हाँ, ब्राह्मणी।
तो ऐसे बहुत सारे पौधे पाए जाते हैं दिमाग तेज करने के लिए। एक और पौधा पाया जाता है, अकरकरा करके एक पेड़ होता है, पौधा होता है, छोटा सा पौधा होता है। उसको यदि आप थोड़ा सा मुंह में रख लेंगे ना तो आपका दिमाग तो क्या पूरा मुंह झंझना जाएगा, ऐसा लगेगा कि आपने मिर्ची मुंह में रख ली है। तो ये कई तरह के यहाँ पे पौधे पाए जाते हैं, उसमें से एक मेडिसिनल प्लांट आप अभी अपने सामने देख रहे हैं। इसकी एक दूसरी वैरायटी भी होती है, श्वेत शंख पुष्पी, वो भी पाई जाती है यहाँ पर।
और इसीलिए ये जंगल की सुंदरता भी बढ़ा रहा है कि बीच बीच में सूखे में पर्पल कलर की फूल, ग्रीन।
ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग पेड़ है। इंटरेस्टिंग इस पॉइंट ऑफ व्यू से है कि आपने जैसे अभी देखा कि वो काले स्किन वाला पेड़ था, काली छाल वाला पेड़ था, काली बार्क वाला पेड़ था। इसकी स्किन आप देख रहे हैं वो सफेद होना शुरू हो गई है, व्हाइट। तो आप क्लियर डिस्टिंग्विश कर सकते हैं उस पेड़ से इस पेड़ को। ये पेड़ का नाम है धावड़ा। संस्कृत का एक शब्द है धवल, एक चोटी का नाम ही हमारे यहाँ धवलगिरी हिमालय की, तो धवल का मतलब होता है व्हाइट। तो ये व्हाइट स्किन के कारण इसके पेड़ का नाम ग्रामीण भाषा में धवल से बिगड़कर धावड़ा हो गया। ये पेड़ की विशेषता यह है कि इसकी लकड़ी को जलाने पे कैलोरी बहुत ज़्यादा निकलती है, हाई कैलोरीफिक वैल्यू है इसकी। तो जो वर्ल्ड के टॉप 10 ट्रीज हैं जो कि बहुत बढ़िया फ्यूल वुड होते हैं, उसमें से इसका भी एक नाम है धावड़े का, एनागोइसिस लेटिफोलिया। अब आप देखिए, जो मैं आपको कह रहा था, प्रकृति ने इसने अपने पूरे पत्ते झड़ा दिए थे। अब इसको मालूम है कि ये महीना मार्च खत्म हो गया, अप्रैल, मई और जून में शावर आ जाएंगे 15 जून के बाद, तो इसने धीरे धीरे अपनी पत्तियां निकालना शुरू कर दिया और जब शावर्स आएंगे तो ये अपना फुल ब्लूम पे हो जाएगा। देखिए कितनी सुंदर इसकी लाल और पीली पत्तियां हरी पत्तियों के साथ में आ रही हैं। धावड़े के देखिए आप, वो भी जो सफ़ेद जंगल में अलग अलग सफ़ेद कलर के आपको जो पेड़ दिख रहे होंगे वो सब धावड़े के पेड़ हैं।
तो Dr Sudesh waghmare जी, आप हमारे महुआ हाउस में आए और आपने महुआ हाउस ट्रेल के बारे में बहुत अच्छी जानकारी दी, जंगल के बारे में जानकारी दी और इतनी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण जानकारी दी कि जो आज तक हम लोगों को पता नहीं थी, हमारे जो टूरिस्ट आए थे उन्हें भी नहीं पता था। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आप धन्यवाद दें। इससे पहले मैं बताना चाहूँगा कि हर जो भी प्रकृति से जिसको भी थोड़ा बहुत लगाव है या जिनको लगाव नहीं है वो लगाव क्रिएट करना चाहते हैं, उनको Nature Trail पर आकर ज़रूर इस अनुभूति को महसूस करना चाहिए कि जंगल किस तरह बोलता है, पेड़ पौधे किस तरह बोलते हैं, एंटोमोलॉजी, कीड़े मकोड़े किस तरह से हमारे जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं और Nature Trail वस्तुतः किस तरह से हमारी आत्मा में, हमारी संस्कृति में बसी हुई है।
जी। जी बिल्कुल। जी।
तो हर व्यक्ति को Nature Trail एंजॉयमेंट करना चाहिए।
तो आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। अगले हफ्ते हम फिर किसी और नई शख्सियत के साथ हाजिर होंगे। तब तक मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।